Very good morning my dear friends and welcome back to KS Educational. मैं सुप्रवीण आप लोगों के साथ 13 December के इंपॉर्टेंट current affairs पे डिस्कस करूंगा और ये जो कलेक्शन है मैं आपके लिए जो लाता हूं ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। एज you know कि आप लोगों के लिए जो भी अभी कमिंग एग्जाम्स है, रेलवे में हो, banking में हो, ठीक है, SSC का हो, इन सभी एग्जामों में ये सारे क्वेश्चंस आपको दिखेगा my dear friends, क्योंकि वो कलेक्शन ही होता है जो मैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसे फ्रेम करता हूँ। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस का आपको पता चल पाए। आप KS Educational आपको फेसबुक पेज पे या इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। पहला ही सवाल देखिए कितना सुंदर और इम्पॉर्टेंट है कि किसे अपने समुदाय और देश में योगदान के लिए प्रेसिडेंशियल लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किसे अपने समुदाय और देश में योगदान के लिए ये दिया गया है? कृष्णा ववीलाला को मिला है। और ये कौन है? वह आंध्र प्रदेश से हैं और फाउंडेशन फॉर इंडिया स्टडीज़ के संस्थापक और अध्यक्ष हैं। अगर ये सवाल आपसे पूछा जाए कि इनका मेन मोटो क्या है, ये क्या काम से रिलेटेड है, तो ये फाउंडेशन फॉर इंडिया स्टडीज़ से रिलेटेड है। किस राज्य ने स्टार्टअप टेक ईगल के साथ साझेदारी में एशिया के पहले ड्रोन डिलीवरी हब और नेटवर्क का अनावरण किया? और यह किस राज्य ने किया है, यह सवाल है आपसे। किस राज्य ने स्टार्टअप टेक ईगल के साथ, तो ये भी याद रखिएगा स्टार्टअप टेक ईगल, और ये राज्य है मेघालय। सुल्तानपुर अवार्ड से श्रृंखला चुनाव जीतने के बाद कौन पहली ट्रांसजेंडर पार्षद बन गई है? ट्रांसजेंडर पार्षद, और वो भी क्या पहली। My dear friends, इनका नाम है बॉबी किन्नर। विश्व बैंक ने किस राज्य के साथ साझेदारी में भारत के शीतलन क्षेत्र में जलवायु निवेश के अवसर रिपोर्ट जारी की है? क्या है? भारत के शीतलन क्षेत्र में जलवायु निवेश के अवसर, यह रिपोर्ट जारी किया गया है विश्व बैंक ने केरल के साथ मिलकर। रिपोर्ट के अनुसार भारत जल्द ही दुनिया में उन पहले स्थानों में से एक बन सकता है जहां की गर्म हवाएं मानव जीवित रहने की सीमा को पार कर सकती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये देखिए सवाल कैसे पूछा जाता है कि विश्व बैंक ने किस राज्य के साथ मिलकर किया है, तो राज्य हमारा क्या है? केरल है। और अगर कौन से ईयर रिपोर्ट जारी किया गया या किसके द्वारा जारी किया गया है, तो विश्व बैंक के द्वारा जारी किया गया है।
रिन्यूएबल 2022 रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में अक्षय ऊर्जा की क्षमता अब 2022 और 2027 के बीच कितने गीगावाट करने या बढ़ाने का अनुमान किया गया है? या कुल जो है 2400 गीगावाट का अनुमानित है, 2400 गीगावाट। किस शहर में स्वच्छता कर्मचारी विकास योजना का शुभारंभ किया गया? यह कौन सा शहर है? शहर मदुरई है। और एक बात याद रखिएगा कि मदुरई में स्वच्छता कर्मचारी विकास योजना का जो शुभारंभ किया गया, इसी अवसर पर उन्होंने एक मोबाइल एप्लीकेशन सहवास स्वच्छता कर्मचारी स्वास्थ्य कल्याण और सुरक्षा भी लॉन्च किया है। तो यही रिलेशन आपको बताना है एग्जाम में या फिर पूछा जाता है, सहवास एप्लीकेशन है यह। भारत में समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए निजी सदस्य विधेयक किसने पेश किया? और यह पेश किया गया है किरोड़ी लाल मीना के द्वारा। गोवा के मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम किसके नाम पर रखा गया? यह रखा गया मनोहर पर्रिकर के नाम पे। गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो 18वें मुख्यमंत्री गुजरात के कौन बन गए हैं? भूपेंद्र पटेल। किस देश ने अरब निर्मित पहला लूनर स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया है? यह लॉन्च किया गया संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के लिए किसे नियुक्त किया गया है? यह है दीपांकर दत्ता। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये कितनवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं? इनका नंबर क्या है? दक्षिण एशियाई क्षेत्र सहयोग संगठन चार्टर दिवस हर साल किस दिन को मनाया जाता है? ये 8 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है। और जो भी इंपॉर्टेंट डेज है प्लीज इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, अब बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कलेक्शन जो कि मैंने 13 दिसंबर के लिए आपके लिए रखा था। और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें KS Educational आपको नोटिफिकेशन बेल दबा लें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल पाए। लाइक कर लीजिएगा अगर बेनिफिट मिल रहा है तो, शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ, because sharing is caring my dear friends.